असलाम लेकुम दोस्तों मैं हुआना और आपको वेल्किम किया तो एक बार फिर हंटेक पे उमीद आप सब खेरियत से होंगे हमारे पास ने कुछ अपकमिंग स्मार्टफून से रिलेटेड नियूस दी भाई फाइनली बहुत टाइम बात हमें ये नियूस में मिली है आपकमिंग स्मार्टफून पाकिसानी मार्केट में आपको देखने को मिल सकते हैं आने वाले टाइम में क्यूंकि हमने जो अपकमिंग स्मार्टफून से रिलेटेड वीडियोस बनाई थी चाहे वो रियल्मी की तरफ से हो डेड्मी की तरफ से हो ओपो की तरफ से हो या तो आपके साथ भी शेयर करते हैं कौन-कौन से स्मार्टफून आपको पाकिसानी मार्केट में देखने को मिल सकते हैं उसे पर अगर आगर आप चैनल पर नहीं है तो यार पहले हमारे हंटे के चैनल को सब्सक्राइब कर लें फैमली का हिस्सा बन जाए और हम लोग ना डेली वर्जन होने वाला है जो के वीवो को X-Fold S के नाम से हो सकता है और अगर इस स्मार्टफून की बात करूं तो भाई यह स्मार्टफून बहुत स्पेशल होने वाला और जो इसकी प्राइज है वह भी काफी स्पेशल हो सकती है अब क्या स्पैस्पिकेशन इसमें आपको मिल सकती है तो वो डिसकस कर लेते हैं इसके अंदर आपको 8 प्लस जन 1 का चिपसेट मिल सकता है जो के बहुत ही तकड़ा प्रोसेसर है और इस चाइम वर्ल्ट का फासेश चिपसेट भी है और अगर इसके अंदर आप डिस्प्ले की बात करें इसके आपको 8 इंचीज वाली टै इनका एक्स पॉर्जर होता जो इनका इनकी डिस्प्ले की राजलुशन आपको मिलती है अगर स्मार्टफून में वर्येंट की बात करें तो थो पासिब्ल आपको बारींगे संदर आपको 12 जीबी रेम के साथ tut 56 जीबी और 512 जीबी वाले वर्येंट्स मिल सकते हैं तो इस मिल जाता है 12 Megapixel का टेली फोटो लेंज और 48 Megapixel का आपको एक अल्ट्रा वाइट सेंसर मिल जाएगा स्मार्टफून में आपको बैक कैमरा में Optical Image Stabilization 8K वीडियो रिकॉर्डिंग 5 अप्टिकल जूम और जो इस तरह के सारे स्मार्टफून से एक्सपेक्टिड होते हैं वो सारे स्मार्टफून में मिलने वाले हैं फ्रेंट साइट पर आपको 16 Megapixel का कैमरा मिल सकता है 4600 mAh की आपको बैटरी मिल सकती है स्मार्टफून में साथ आपको 66W की Fast Charging मिल जाएगी 50W की Wireless Charging 10W की सकंदर आपको Reverse Charging में मिलने वाली है इन डिस्प्रेंट स्कानर की सपोर्ट भी अवेलेबल है आने वाली कॉभर्मेंट जो नहीं आती है वह वो ऐसे सब्सक्राइब कर देती है तो के बात करूंट के बात करो तो च्थैक्स बताएब और उन्सपास बताई जा रही है यह निई 3 लाग प्लस ही होगी आसपास तो नहीं तो देखने पढ़ाइग जबदा बाब लांच मे series की डिवाइस है बाकिसानी मार्केट में ओपो रेनो एड के नाम से मिल सकती है अगर इसक्राइब की बात करूं तो यार कोई इतना खास नहीं और जो इसकी प्रैस है का भी एक्ष्पेक्टिड है वो काफी ज्यादा है अगर इसमार्टफून की बात करूं तो इसकंदर आप आपको 680 के साथ मिलने वाला है 5G चिपसेट है अगर स्मार्टफून की बात करूं डिस्प्ले की तो 6.43 इंचिस का आपको 1080P रेजलूशन के साथ 5 डिस्प्ले मिलने वाला है अब यह कंफर्म नहीं है कि 120Hz मिलता है यह 90Hz मिलता है लेकिन कुछ नहीं कुछ तो देगा इत सेलफी शूटर मिल सकता है बैक और फ्रेंट दोनों में यह आपको एलेक्ट्रों की मिल जाएगी इसके लावा पें तालिसों में इसकी बैटरी और 33 वाट की फास शार्जिंग मिल सकते इस डिवाइस में 8GB और 256GB के साथ यह डिवाइस आपको मिल सकती है पाकिसानी मार्क सकती है यह वैले फर मनी हो सकती है लेकिन अभी इस टाइम के अपर अगर आप इसको एक्टी नाइंट का सेल करते हैं तो आई थिंग यह थोड़ा से ज्यादा एक्स्पैंसिव हो जाता है आज के टाइम पर भी अगर लास की बात करें तो यह रियलमी की तरव से आपको मिल सकती है जो के रियलमी की सीरीज की डवाइस है रियलमी सी 33 के नाम से आपको बगसानी मार्गेट में मल सकती है अगर स्मार्टफून के प्रोसेसर की बात करूँ तो इसके रापको यूणिशाग का टाइगर T612 वाला प्रोसेसर मिलने वाला है जो कि फिल्कुल एक बेसीग प्रोसेसर है आपको गेमिंग में अच्छी प्रफॉर्मस में देगा लेकिन डे टो डे यूज में आपको किसी किसम का लैग वगारा फील नहीं होगा इसके लावा आप 6.5 इंचे का आपको एक नौच डिस्प्ले मिलने वाला है, 720 ह्ट या 90 हट इस तरह का कुछ भी आपको मुशकिल है, मिले इसके अंदर, आपको इसके अंदर तीन मिल सकते हैं जिसके आपको 32 जिपी, 64 जिपी और 108 जिपी वाले वाले विडियंट्स मिल सकते हैं तो इसके जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अची नहीं होने वाली एक बिल्कुल बेसिक लेवल की आपको इसमें क्वालिटी मिल जाएगी इसके लावा साइड बांड़ेफिक हैं पर स्कैनर और फ्रेंड कैमरा में फेस आईडी की सबोर्ट मिल जाएगी 5000 बैट्रिये 10 वाट की न मुझे कॉमेंट्स में बताएगा कि आपकी स्मार्टफून से रिलेटट क्या राया अगर आपके पास इतने पैसे हैं या आपको स्मार्टफून लेना चाहरे हैं तो क्या आप इन में से कौन सी डिवाइस की जाना ज्यादा प्रेफिक करेंगे चैनल लाइक और शेर निच झाल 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 झाल